नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, इस वीडियो में 40 क्वेश्चन हिस्ट्री के हैं। वीडियो में जो सिलेक्टेड क्वेश्चंस लिए गए हैं आपके एग्जाम की कॉम्पिटिटिव तैयारी को देखते हुए चेक किए जा रहे हैं। इस वीडियो में 40 में से अगर आपने 20 नंबर के क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए तो समझ जाइए आप हिस्ट्री से वाकई में आगे निकल जाएंगे और एग्जाम में आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए और चेक करिए कि आपका स्टेटस एग्जाम में क्या है, तैयारी कैसी है। कमेंट बॉक्स में अगर आप कुछ कमेंट करके पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है, इब्न बतूता कौन था? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो इब्न बतूता जो था एक अरबी यात्री था। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर अरबी यात्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न है, प्रथम मुस्लिम शासक कौन था जिसने ब्राह्मणों पर जजिया कर लागू किया था? प्रथम मुस्लिम शासक कौन था जिसने ब्राह्मणों पर जजिया कर लागू किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक या फिरोज तुगलक। इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा प्रथम मुस्लिम शासक था जिसने ब्राह्मणों पर जजिया कर लागू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। दीवाने खैरात विभाग की स्थापना का उद्देश्य क्या था? दीवाने खैरात विभाग की स्थापना का उद्देश्य क्या था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। दीवाने खैरात विभाग की स्थापना का मुख्य उद्देश्य मुस्लिम महिलाओं, विधवाओं के लिए सहायता करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। तुगलक वंश के शासक फिरोज तुगलक द्वारा लगाए गए सिंचाई कर में उपज का कितना भाग कर के रूप में ले लिया जाता था? तो तुगलक वंश के शासक फिरोज तुगलक के द्वारा लगाए गए सिंचाई कर की उपज के रूप में जो है भाग लिया जाता था वो कुल का एक बटे दस हुआ करता था। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। तुगलक काल में दासों की देखरेख के लिए एक अलग विभाग बनाया गया था, इस विभाग का नाम क्या था? तो तुगलक काल में दासों की देखरेख के लिए एक अलग विभाग बनाया गया था, इस विभाग का नाम दीवाने बंदगान था। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। खिज्र खां को किस वंश के संस्थापक के रूप में जाना जाता है? खिज्र खां को किस वंश के संस्थापक के रूप में जाना जाता है? तो खिज्र खां को जो है सैयद वंश के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोषाध्यक्ष शब्द निम्न में से किस पद को दर्शाता है? कोषाध्यक्ष शब्द किस पद को दर्शाता है? तो कोषाध्यक्ष शब्द जो है खजीन को दर्शाता है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। खजीन इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। सल्तनत काल शासन व्यवस्था के अनुरूप गैर मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमिकर खराज तथा मुसलमानों से लिए जाने वाला भूमिकर क्या कहलाता था? तो सल्तनत कालीन शासन व्यवस्था के अनुसार गैर मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमिकर खराज और मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमिकर उश्र कहलाता था। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सल्तनतकालीन शासन व्यवस्था में खालसा भूमि कौन सी होती थी? तो सल्तनत काल में जो व्यवस्था थी उसमें खालसा भूमि जो होती थी वह पूर्णतः केंद्र के नियंत्रण में रहने वाली भूमि होती थी, उसे खालसा भूमि कहते थे। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। पैगोडा निम्न में से किस साम्राज्य की मुद्रा थी? पैगोडा निम्न में से किस पैगोडो पैगोडो कौन से साम्राज्य की मुद्रा थी? तो पैगोडो विजयनगर साम्राज्य की मुद्रा थी। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कश्मीर का प्रथम मुस्लिम शासक कौन था? क्या उत्तर हो जाएगा? कश्मीर का प्रथम मुस्लिम शासक कौन था? तो राइट आंसर हो जाएगा Shah Mir. Option number D इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। कश्मीर का प्रथम मुस्लिम शासक शाह मीर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन है आपके सामने, इनमें से शक कुशक महल कुशक महल का निर्माण महमूद खिलजी द्वारा निम्न में से किस स्थान पर करवाया गया था? कुशक महल का निर्माण महमूद खिलजी के द्वारा निम्न में से किस स्थान पर करवाया गया था? तो ये कुशक महल जो है महमूद खिलजी के द्वारा फतेहाबाद में बनवाया गया था। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अकबर ने किस वर्ष गुजरात को मुगल सल्तनत का हिस्सा बनाया था? अकबर ने किस वर्ष गुजरात को मुगल सल्तनत का हिस्सा बनाया था? तो अकबर ने गुजरात को मुगल सल्तनत का हिस्सा 1572 में बनाया था। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, 1572 में बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सूफियों का धर्म संघ बाशारा का अर्थ क्या था? सूफियों का धर्म संघ बाशारा का अर्थ क्या था? तो इस्लामी सिद्धांत के समर्थक जो थे उन्हें बाशारा कहा जाता था। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिख धर्म के किस गुरु साहिब ने देश का पांच बार चक्कर लगाया जिसे उदासीस नाम से जाना जाता है तथा कीर्तनों के माध्यम से उपदेश भी दिए थे इन्होंने? तो सिख धर्म के किस धर्म गुरु ने? तो सिख धर्म के गुरु नानक देव जी ने। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। गुरु नानक देव जी ने देश का पांच बार चक्कर लगाया जिसे उदासीस के नाम से जाना जाता है और कीर्तन के माध्यम से उपदेश भी दिए थे इन्होंने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन बाबर का पुत्र नहीं था? तो इब्राहिम जो था बाबर का पुत्र नहीं था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से गुलबदन बेगम द्वारा रचित इनमें से कौन सी कृति है? इनमें से गुलबदन बेगम के द्वारा रचित कृति कौन सी है? तो हुमायूं नामा इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। गुलबदन बेगम के द्वारा रचित कृति है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अकबर के नवरत्नों में से उसका असली नाम रामतनु पांडे था, उसका नाम क्या है? तो अकबर के नवरत्नों में जिसका नाम रामतनु पांडे था वह तानसेन है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अकबर ने महाभारत का फारसी अनुवाद कराकर इसका नाम रज़मनामा रखा था, इसका मतलब क्या है? तो अकबर ने महाभारत का फारसी में अनुवाद कराकर इसका नाम रज़मनामा रखा था, इसका मतलब है युद्धों की पुस्तक। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। जहांगीर के किस पुत्र ने जहांगीर के खिलाफ विद्रोह कर दिया था? तो जहांगीर का जो पुत्र था खुसरो, उसने जहांगीर के खिलाफ विद्रोह कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बाबर के पुत्र हुमायूं ने किस भाई को बंटवारे में काबुल का राज दे दिया था? तो बाबर के पुत्र हुमायूं ने अपने कामरान भाई को काबुल का राज दे दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, हुमायूं द्वारा दीन पनाह नगर की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो हुमायूं के द्वारा दीन पनाह नगर की स्थापना 1533 में की गई थी। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अकबर ने बुलंद दरवाजा का निर्माण किस राज्य पर विजय के बाद कराया था? तो अकबर ने बुलंद दरवाजे का निर्माण जो है गुजरात राज्य पर विजय के बाद कराया था। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस मुगल सम्राट को जिंदा पीर के नाम से जाना जाता था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो जिंदा पीर कहा जाता था औरंगजेब को। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है मुगलकालीन व्यवस्था में मदद ए माश शब्द से क्या मतलब था? तो मुगलकालीन व्यवस्थाओं में मदद ए माश शब्द मतलब लगानहीन भूमि। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, शिवाजी के शासन में दरबारी भाषा क्या हुआ करती थी? तो शिवाजी के शासन में दरबारी भाषा जो थी वह मराठी हुआ करती थी। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, किस मुगल व्यापारिक केंद्र को शिवाजी द्वारा दो बार लूटा गया था? तो शिवाजी के द्वारा सूरत को दो बार लूट लिया गया था। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिख साम्राज्य में मिसल का मतलब क्या हुआ करता था? तो सिख साम्राज्य में मिसल का मतलब था दल खालसा की विभाजित टुकड़ियां। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, महाराज रणजीत सिंह किस मिसल से संबंधित थे? तो महाराज रणजीत सिंह सुरचकिया मिसल से संबंधित थे, सुरचकिया टुकड़ी से संबंधित थे। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दल खालसा कुल कितनी मिसलों, कितनी टुकड़ियों में बटा हुआ था? तो दल खालसा जो है बारह टुकड़ियों में बचा हुआ था। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। किस मुगल शासक को शाह ए खबर उपनाम से जाना जाता था? तो शाह ए खबर उपनाम से बहादुर शाह को जाना जाता था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह जफर जिसने अंग्रेजों के विरुद्ध अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लिया था, शासनकाल उसका क्या था? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जिसने भाग लिया था अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर, अठारह सौ सैंतीस से अठारह सौ सत्तावन तक इसने शासन किया। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, भारत में सर्वप्रथम औद्योगिक वेतन भोगी रखने वाले कौन थे? तो सबसे पहले भारत में औद्योगिक वेतन भोगी जो है डचों ने रखे। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, काल कोठरी की त्रासदी जिस घटना में बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के द्वारा एक सौ छियालीस अंग्रेज व्यक्तियों को एक छोटी सी कोठरी में बंद करके उसमें जिंदा, मतलब उसमें बंद कर दिया गया था, जिसमें मात्र तेईस जिंदा बचे थे, बाकी सब जल गए थे। तो ये कब घटना हुई थी? तो ये सत्रह सौ सत्तावन में घटना हुई थी। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिख धर्म में पंगत शब्द का मतलब क्या है? सिख धर्म में पंगत शब्द का मतलब है लंगर। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव किन मुगल शासकों के समकालीन थे? तो गुरु नानक देव जी जो हैं बाबर और हुमायूं के समकालीन थे। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दसवें सिख गुरु गोविंद सिंह जी के द्वारा खालसा पंथ की स्थापना वर्ष सोलह सौ निन्यानवे में किस त्योहार के दिन की गई थी? तो दसवें सिख गुरु गुरु गोविंद सिंह जी के द्वारा खालसा पंथ की स्थापना जो है सोलह सौ निन्यानवे में बैसाखी त्योहार के दिन की गई थी। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जलियांवाला बाग हत्याकांड में एक भारतीय व्यक्ति ने जनरल डायर की सहायता की थी, उसका नाम क्या था? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड में शामिल जलियांवाला बाग हत्याकांड में भारतीय व्यक्ति जिसने जनरल डायर की सहायता की थी उसका नाम था हंसराज। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, महात्मा गांधी द्वारा उन्नीस सौ बाईस में चलाया गया असहयोग आंदोलन कितने दिन तक चला था? तो उन्नीस सौ बाईस में चलाया गया असहयोग आंदोलन जो है छह दिन तक चला था। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस बिल के विरोध में बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह द्वारा दिल्ली की सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बम फेंक दिया गया था? तो यहां पर पब्लिक सेफ्टी बिल के विरोध में, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। पब्लिक सेफ्टी विरोध, पब्लिक सेफ्टी बिल के विरोध में बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह ने दिल्ली की सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बम फेंक दिया था। तो दोस्तों ये थे चालीस क्वेश्चन हिस्ट्री के। क्या स्कोर रहा, अगर आप शेयर करना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, जिससे आगे आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और शेयर करें अपने ग्रुप में दोस्तों के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।